मुझ में जीवित है। परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ कि प्रार्थनाओं के लिए, स्वागत के लिए। और बुलाए गए तो बहुत है, चुने हुए बहुत कम है। और हम विश्वास रखते हैं कि आज सुबह प्रभु कुछ बातों को प्रकट करे ताकि जीवन उस तरह का रहे जैसे प्रभु चाहता है। और आपके विश्वास से लेके अभी तक प्रभु कुछ बातों की घटना लेकर आएगा, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं टर्निंग पॉइंट, हिंदी में कहते हैं एक मोड़ प्रभु लेकर आता है। अगर उस मोड़ को हम समझ लें तो दी हुई निश्चित निशानी पर, ठिकाने पर प्रभु हमको पहुंचा देगा। अगर हम उस मोड़ को चुक जाए तो जीवन मुड़ा हुआ रहेगा। अगर उस मोड़ को हम चुक जाए तो जीवन मुड़ा हुआ रहेगा। तो आज सुबह जो बातें परमेश्वर ने मन में रखी है उसको आज हम ज़रूर खुदा के कलाम से समझने की कोशिश करेंगे। और प्रभु के बहुत सारे चेले थे, शागिर्द थे, उसमें से एक था जिसके जीवन में प्रभु मोड़ लेकर आया और उस एक के द्वारा बाकी के चेलों के जीवनों में भी मोड़ आ गया। एक के जीवन में मोड़ आया, उसके द्वारा बाकी के जीवनों में भी प्रभु एक बदलाव और एक मोड़ लेकर आया। और फिर उस पश्चात हम देखते हैं कि जब प्रभु बुलाता है और उस मोड़ को लाता है, उसके बाद वो कौन सा काम करने के लिए कहता है, ये समझना बहुत आवश्यक है। हमेशा नर्सरी में रहोगे तो नहीं चलेगा, हमेशा नर्सरी में रहोगे तो नहीं चलेगा। पौलुस कहता है कितने दिन तुम दूध पर ही रहोगे, मैं चाहता हूं तुम मांस खाने वाले बनो, मैं चाहता हूं तुम मस्त अच्छा और कड़क भोजन खाने वाले बनो। तो आज उसी दृष्टि से, उसी बातों से आज हम प्रभु के वचनों को सुनेंगे। आमीन। आप तैयार है? બધા તૈયાર છો? બહેનો, ભાઈ લોકોની સંખ્યા ક્યાં ગઈ? हालेलुया। जो भी आए वो आए, जो नहीं आए उसको भी खुदा बरकत दे। Hallelujah. Come Gospel of Matthew chapter 26, मत्ती 26 इकतीस से पैंतीस। The Turning Point, एक बदलाव का मोड़, एक बदलाव का मोड़। मत्ती छब्बीस इकतीस से पैंतीस। तब यीशु ने उनसे कहा, तुम सब आज ही रात को मेरे विषय में ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं चरवाहों को मारूंगा, चरवाहे को मारूंगा और झुंड की भेड़ें तितर-बितर हो जाएंगी। परंतु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा। इस पर पतरस ने उससे कहा, यदि सब तेरे विषय में ठोकर खाए तो खाए, परंतु मैं कभी ठोकर न खाऊंगा। यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि आज ही, आज ही रात को मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा, या मुर्ग बांग देने से पहले तू मुझे तीन बार इनकार करेगा। पतरस उससे कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े तो भी तुझसे कभी न मुकरूंगा। और ऐसा ही सब चेलों ने कहा। मरकुस रचित सुसमाचार में लिखता है, यहाँ लिखता है, मैं चरवाहों को मारूंगा, चरवाहे को मारूंगा और झुंड तितर बितर हो जाएगी। और मरकुस में लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा और झुंड तितर बितर हो जाएगी। पतरस एक बहुत ही अलग टाइप का आदमी, जिसका नाम प्रभु ने बदला, कैफास रखा, चट्टान रखा, और प्रभु ने उसको अद्भुत वादे दिए। पतरस को प्रभु ने बुलाया उसके भाई अंद्रियस के साथ, और वो अपनी जाल डाल रहा था। जाल डाल रहा था तो प्रभु ने कहा, जाल को छोड़ो, जल को छोड़ो, मेरे पीछे हो लो। और तुरंत उन्होंने अपनी जालों को छोड़ा और वो यीशु के पीछे हो लिए। फिर जब यीशु आगे गए तो जब्दी के पुत्र याकूब और यूहन्ना अपनी जाल को सुधार रहे थे, और प्रभु ने उनसे कहा, मेरे पीछे हो लो। तो याकूब और यूहन्ना ने भी अपने पिता, अपनी जाल, अपनी जल, अपनी नाव को छोड़कर यीशु के पीछे हो लिए। दुआ करते कि जब ये नया भवन बना है, कल हमने कुछ बातों को बताया, आज नई बातों को बताते हैं। प्रभु ने नया भवन बनाया है, दो प्रकार के लोगों को प्रभु लेकर आए। पहले प्रकार के लोग वो है जो जाल में मच्छी को भर के लेकर आए।
ખાવાની માછલી नहीं। और दूसरे प्रकार के लोग जाल को सुधारने वाले। अगर जाल सुधरी नहीं रहेगी, मच्छी निकल जाएगी। तो दोनों चाहिए, एक लेकर आए और दूसरा उसको सुधारे। हाँ, तो सोच लो, अब ये टीम वर्क जैसे ही जारी हो जाए, कलीसिया और बढ़ती जाएगी और ये भवन भी छोटा पड़ेगा, ये भवन भी छोटा पड़ेगा और अपने को ऊपर में और एक बालकनी बनानी पड़ेगी। हालेलुया। क्यों? क्योंकि दो प्रकार के लोग हैं, एक है जाल डालकर लाने वाले और एक है जाल को सुधारने वाले। We pray कि इस कलीसिया में आज रात हम जो भी बैठे, हम इस टीम वर्क वाले बने। एक जालों को भर के लेकर आए और एक जालों को सुधारने वाले बने। पतरस के साथ बहुत ही अलग-अलग तरीके से यीशु मसीह के साथ आमना सामना भी हुआ और मुलाकातें भी हुई और वो विश्वास में भी परखा गया। मैं उसकी तीन चार घटनाओं को सुनाना चाहता हूं। फिर पतरस और चेलों के जीवन में जो मोड़ आया और वो मोड़ प्रभु अब लाना चाहता है, वो भी अब हम समझने की कोशिश जरूर करेंगे। सबसे पहले पतरस, Bible लिखती है कि पूरी रात मेहनत की लेकिन मछली नहीं पकड़ी, और सुबह वो अपनी जाल साफ कर रहा था और यीशु मसीह किनारे पर थे और वो प्रचार परमेश्वर के राज्य के बारे में कर रहे थे। हम कल्पना करते कि पतरस क्या प्रचार कर रहा होगा। पतरस प्रचार कर रहा होगा, मांगोगे तो, मांगोगे तो, ढूंढोगे तो, खटखटाओगे तो, भागोगे तो पकड़े जाओगे। हालेलुया। तो पतरस सुबह सुबह सुन रहा है, मांगोगे तो मिलेगा, ढूंढोगे तो पाओगे, खटखटाओ तो खोल जाएगा। पतरस बोलता है पूरा ही टाइम पास है। क्यों? मैंने पूरी रात मेहनत की, <laughs> एक भी अच्छी मछली नहीं मिली, मरी और सड़ी हुई मिली। और पतरस अपनी जाल साफ कर रहा था और Bible लिखती है जब पतरस अपनी जाल साफ कर चुका तब प्रभु ने पतरस से कहा, चल गहरे में जाते मच्छी पकड़ने को। जब तक मेरे और आपकी जीवन की जाल में मरी और सड़ी मछलियां है, प्रभु बात नहीं करेगा।
जाल को साफ कर दो, प्रभु बात करना शुरू करेगा। जरूर किधर ना किधर मरी और सड़ी हुई मछलियां है, और मछली जब सड़ती है तो आपको मालूम है कैसी बदबू आती है, रहना मुश्किल हो जाए, रहना मुश्किल हो जाए। मरी और सड़ी थी, और जब जाल साफ कर चुका तब पतरस को कहा चल गहरे में जाते। और पतरस के दो पार्टनर्स थे, दो सज्जेदार थे, वो था याकूब और योना। जाल से आज मरी और सड़ी निकाल दो, प्रभु आपसे बातचीत करना शुरू करेगा। Hallelujah, hallelujah. जब तक मरी और सड़ी है वो बात नहीं करेगा। जब वो जाल साफ कर चुका, प्रभु ने कहा चल पतरस, अपन गहरे में जाते हैं। जनासरत झील का हिसाब अलग था। सबसे पहले हाँ, कोई भी गहरे पे नहीं जाएगा, किनारे पे ही मछली पकड़ेगा। कोई भी दिन में नहीं मछली पकड़ेगा, रात को ही पकड़ेगा। लेकिन जो यीशु के साथ चलना चाहता है वो उसको उस मार्गों में ले चलेगा जिन मार्गों में अभी तक हमारा आप चले नहीं है। हम चलने के लिए तैयार होना चाहिए। हालेलुया। तो लोग गए नाव में गहराई तक। याकूब और योना जो उसके सज्जेदार पार्टनर्स थे, बोले फंसा फंसा, वापस। समय भी गलत और जगह भी गलत, लेकिन यीशु अगर साथ में है तो सब कुछ पलट। समय भी गलत, जगह भी गलत, अगर यीशु साथ में है तो सब कुछ पलट। चुनाव कर लो, कैसे करोगे? हालेलुया। और पतरस को कहा कास्ट your nets, जाल को डाल। पतरस ने जरूर संकोच से डाला होगा। क्यों? डालते वक्त उसने यीशु से कहा तेरे कहने पे जाल डाल रहा हूं, तेरे कहने पर जाल डाल रहा हूं। इसके अर्थ दो होते हैं। पहला अर्थ, <laughs> अब मरी और सड़ी निकली, मैं नहीं तू साफ करेगा। अब मरी और सड़ी निकली, मैं नहीं तू साफ करेगा। और दूसरा अर्थ है, प्रभु आज से मेरे जीवनों का सारा निर्णय का अधिकार मैं तुझे देता हूं। मैं मेरे जीवन का सारा अधिकार का निर्णय मैं तुझे देता हूं, तेरे कहने पर। बोलो तेरे कहने पर, तेरे कहने पर। जब तक जाल में मरी और सड़ी है वो बातें करेगा। और मरी और सड़ी कौन सी आपको बराबर मालूम है। सबसे बड़ा मरी और सड़ी कौन सी है? नकाब वाला जीवन, नकाब वाला जीवन। हम्म, चर्च में दूत और घर में भूत।
શું કહો સાહેબ? चर्च में दूत और घर में भूत, નકાબ વાલા જીવન. ચર્ચમાં આવશે પ્રભુનો અનુગ્રહ છે અને ઘરે બૈરીનું ફેશિયલ કરશે, है ना? हालेलुया। नकाब वाला जीवन सबसे बेकार है। नकाब वाला जीवन सबसे बेकार मरी और सड़ी मछलियां है। नकाब वाले जीवन को मैं क्या कहता हूं? लेट कर थूकना। हम्म, लेट कर थूकोगे तो किधर गिरेगा? आज दोपहर को ट्राई करो, शाम को गवाही का मौका दूंगा, है ना? ले, नकाब वाला जीवन ऐसा ही है। और ये नकाब वाला जीवन जो है मरी और सड़ी मछली है। इसलिए खुदा ने कहा ज्योति में चल। ज्योति में चलने का अर्थ है मेरी हाँ हाँ होनी चाहिए, मेरी ना ना होनी चाहिए, खत्म। बस झूठी आत्मिकता नहीं दिखाने का। उतना भी स्वर्ग में मत रहो कि धरती के लिए फालतू हो जाओ, और उतना भी धरती पे मत रहो कि स्वर्ग के लिए बेकार हो जाओ। दोनों के बीच एक संतुलन होना आवश्यक है। कुछ लोग इतने आत्मा में जीते हैं <laughs> कि कौन सी आत्मा में रहते उनको मालूम ही नहीं है। वैसे नहीं करने का। अभी तक प्रभु ने हमको धरती पर रखा है तो धरती की मजा लेनी है। हाँ, सोच लो, नकाब वाला जीवन सबसे बेकार। चर्च में दूत और घर में भूत। ऐसी मरी और सड़ी मछलियां हमें निकालनी पड़ेगी, तब जाल साफ होगी और तब प्रभु हमसे बातचीत करेगा। Hallelujah, hallelujah. तेरे कहने पर जाल डाल रहा हूं, अब मरी और सड़ी निकली, तू साफ करेगा। और दूसरा अर्थ, आज से मेरे जीवनों का निर्णय प्रभु तेरे हाथ में सौंपता हूं। कुछ क्षण बाद प्रभु ने कहा, पतरस, पुल the nets, जाल को खींच। इतनी भारी जाल पतरस को कभी मिली नहीं थी। पतरस कहता है मैंने तो मच्छी के लिए जाल डाली है, लगता है इसमें डायनासोर आ गया है। हालेलुया। हाँ, और एक लाइन लिखी है, बहुत मेरी पसंदीदा लाइन है। जाले फटने लगी लेकिन एक भी मछली निकली नहीं। क्यों? अटकाने वाला यीशु मसीह।
પાસ્ટર સાહેબ, મિનિસ્ટ્રીમાં દબાવ રહેશે અને લોકો દબાવશે भी। जाल फटने लगेगी, एक भी मच्छी जाएगी नहीं, अटकाने वाला यीशु मसीह है। फालतू में लोग टेंशन लेते, मैं तो चिंता ही नहीं करता। कहां तक भागेगा? <laughs> ક્યાં સુધી ભાગશે તું? તારે પરત આવવું જ પડશે, क्योंकि अटकाने वाला मैं नहीं हूं, अटकाने वाला आप नहीं है। तुझे ना कभी छोड़ूंगा ना तुझे त्यागूंगा। मैंने कल रात को बोला, ये प्रॉमिस वरदान नहीं है, खुदा की धमकी है। हालेलुया। अटकाने वाला यीशु मसीह है। जाले फटने लगी, हम्म, एक भी मच्छी निकली नहीं। और ध्यान से सुनना, ये जाल जो फटने लगी थी, जाल फटने से पहले परमेश्वर ने सुधारने वाले का बंदोबस्त करके रखा था, वो तो याकूब और योना को। जाल भले फट जाए उससे पहले सुधारने वाले को तैयार करके रखा था याकूब और योना को, कि जब जाल बाहर निकलेगी ये लोग सुधार लेंगे। Hallelujah, hallelujah. क्या बनोगे, जाल डालने वाले या सुधारने वाले? चुनाव कर लो आज। चाहता हूं खुदा के आज कलाम से एक मोड़ आ जाए, एक बदलाव का पॉइंट आ जाए। हालेलुया, एक बदलाव का पॉइंट जरूर आ जाए। आमीन। हाँ, अब जैसे पतरस ने मछलियां उसकी नाव में डाली, पतरस की नाव डूबने लगी। जैसे पतरस की नाव डूबने लगी, वो दौड़ा प्रभु की ओर और घुटने पर आकर उसकी आराधना की और कहा, प्रभु मेरे पास से चले जाइए, मैं पापी मनुष्य हूं। पतरस को डूबती हुई नाव की चिंता नहीं थी, पतरस को डूबते हुए जीवन की चिंता थी। और क्योंकि पतरस को डूबते हुए जीवन की चिंता थी, तो प्रभु ने उसकी जीवन और उसकी नाव दोनों को बचा लिया। आज अग-, नाव बचाने के चक्कर में जीवन और नाव दोनों खो बैठोगे। अगर जीवन बच जाएगा तो प्रभु जीवन और नाव दोनों को बचा लेगा। ना जो प्रभु देता है इतना देता है कि आपकी नाव संभाल नहीं पाएगी। नाव डूबने लगी। पतरस से किनारे पे इशारा किया, जेम्स एंड जॉन, याकूब योना, તમે આવી જાઓ, प्लीज कम। और ये दोनों अपनी नाव लेकर आए। और Bible एक लाइन लिखती है, जब पतरस ने अपनी नाव की मछलियां याकूब और योना की नाव में डाली, उनकी भी नावें डूबने लगी। जब खुदा देता है उसको बांटोगे, कभी घटेगा नहीं, वो बढ़ता ही जाएगा, वो बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि दिया है परमेश्वर ने। हालेलुया।
अब नाव में है चार जन, तीन नाव है, पतरस, याकूब और योना की नाव, और जन है चार, क्योंकि यीशु साथ में है। मैं कल्पना करता हूं यीशु नाव के आगे और ये तीन जन नाव में पीछे, और एक दूसरे को इशारा कर रहे हैं, डन डन। क्या किनारे पहुंचते ही यीशु को पार्टनर बना लेंगे, कभी नुकसान नहीं होगा। किनारे पहुंचते ही यीशु को पार्टनर बना लेंगे, <laughs> कोई नुकसान नहीं होगा। सूखी जमीन में भी जाल डाल दे, मच्छी आ जाएगी। बहुत चालाक लोग हैं अपन, बहुत चालाक लोग हैं। हालेलुया। एंड वेरी इंटरेस्टिंगली ये नाव में थे, नाव किनारे पहुंची नहीं थी, और ये लोग कह रहे हैं डन डन, यीशु को पार्टनर बना लो, कभी नुकसान में नहीं रहेंगे। किनारे पहुंचते ही पार्टनरशिप बदली हो जाती है। प्रभु कहता है मेरे संग चलो, अब मच्छी नहीं, तुम मनुष्य को पकड़ोगे। पार्टनरशिप डीड बदली हो गई। हालेलुया। पार्टनरशिप डीड बदली हो गई। आमीन। हाँ हाँ। और ये दो जन साथ में चल गए। थोड़ा याकूब और योना के बारे में सोचते हैं, हम्म, ये कैसे ग्रेट चेले थे। योना के बारे में जब आप सोचते हैं ना, आप क्योंकि <clears throat> योना रचित सुसमाचार पढ़ते हैं तो आपको लगता है वो प्रेमाण मानस है, बहुत प्रेम वाला होगा, बहुत दयालु होगा। सॉरी, वो जलनखोर था। योना जलनखोर था। योना क्रोध से भरा हुआ था। क्यों जलनखोर था? उसने आकर एक बार यीशु मसीह को शिकायत की। चेले किधर से जा रहे थे और एक आदमी दुष्ट आत्मा निकाल रहा था यीशु मसीह के नाम से। योना ने उसको रोका, बोले ए, तू हमारी टीम का नहीं है, तू ये काम क्यों कर रहा है? तू हमारी टीम का नहीं है, तू ये काम क्यों कर रहा है? उसने आकर यीशु से शिकायत की, यीशु ये तो अपनी टीम का नहीं है लेकिन तेरे नाम से काम कर रहा है। प्रभु ने बोल रहा यार राज्य बढ़ रहा है ना, बढ़ाने दे, तू खाए के लिए दिमाग खराब कर रहा है, है ना? ये पहली बात, वो जलनखोर। दूसरा क्रोधित। क्यों? समरिया वासियों ने कहा, ए तुम हमारे एरिया से जाने का नहीं, बिल्कुल जाने का नहीं यहां से। तब योना ने कहा, प्रभु आज्ञा दे, कौन सी? स्वर्ग से अग्नि गिराए और इनको भस्म कर दे। ओ my God. हाँ, प्रभु ने कहा योना मैं आया हूं जीवन देने के लिए, लोगों को बचाने के लिए। इसलिए प्रभु ने याकूब और योना को अलग नाम दिया, उसको नाम दिया गर्जन के पुत्र।
सन्स ऑफ थंडर, गर्जन के पुत्र। तो अगर आपके दिमाग में ऐसा होगा कि योना बहुत प्रेमाळ હતો, रॉन्ग नंबर, रॉन्ग नंबर, ऐसा नहीं था। अब आते वापस पतरस पर। हम्म, प्रभु ने चेलों को नाव में बिठाया, बोले जाओ तुम, और वो पार पर चढ़ गए दुआ करने के लिए। हवा उनके विरोध में थी और नाव आगे बढ़ नहीं रही थी और बड़े संघर्ष में थी। यीशु ने पहाड़ से देखा चेले बहुत ही संघर्ष कर रहे। बड़ी भोर था, सुबह तीन और पांच के बीच का वक्त था। यीशु मसीह पानी पर चलकर आए। प्रभु पानी पर चल सका क्योंकि उसने वो पानी को बनाया है, इसलिए प्रभु पानी पर चल सका। और प्रभु ने हमको और आपको भी बनाया है, समय आएगा हमको भी वो चला सकेगा। हालेलुया, हालेलुया। अभी बड़ा धुंधला दिख रहा था, भोर थी, धुंधला दिख रहा था और पानी पर कोई चल के आ रहा था। और Bible लिखती चेले घबरा गए और चिल्ला उठा, भूत भाग यीशु के नाम से। <laughs> यीशु बोलते कमाल है, मुझे ही मेरे नाम से भगा रहे। हालेलुया। कमाल के चेले मुझे ही मेरे नाम से भगा रहे। तब प्रभु ने कहा ढाढ़स बांध, मैं हूं। ढाढ़स बांध, मैं हूं। जब पतरस से देखा प्रभु है, पतरस से कहा Lord bid me, command me, मुझे आज्ञा दे कि मैं भी पानी पर चल कर आऊं। ग्यारह ने कहा चुप बैठ, तेरा काम नहीं। लेकिन पतरस जिद्दी था, उसने कहा मैं जाना चाहता हूं। प्रभु ने कहा आ, और पतरस ने पैर डाला और पानी पर चलना शुरू किया। हवा बड़ी जोर की थी, पतरस घबरा जाता है, बेध्यान हो जाता है और चिल्ला उठता है, हाय प्रभु बचा, मैं डूब रहा हूं, मैं डूब रहा हूं। पतरस पेशे से तो मच्छी मार था, उसको तैरना आता था, उसको तैरना आता था, लेकिन घबराहट में, भय में इतनी ताकत है कि आप जो सब कुछ अच्छा भी करना जानते हैं ना, वो भी आप भूल जाते हैं। और पतरस के साथ वैसा ही हुआ। तब प्रभु ने अपना हाथ बढ़ाया और कहा अल्प विश्वासी कही के। और पतरस और प्रभु, ये सबसे इंटरेस्टिंग है, पतरस और प्रभु कुछ क्षण के लिए साथ में पानी पर चले, साथ में पानी पर चले और फिर नाव में बैठ गए। मेरा एक सवाल है हम सबको, पतरस तो पानी पर चला और घबरा गया, तो प्रभु ने उसको एक सर्टिफिकेट दिया और वो सर्टिफिकेट था अल्प विश्वासी। ये ग्यारह जो नाव में बैठे थे वो कैसे विश्वासी थे? बराबर। ये पानी पर चला, उसको सर्टिफिकेट मिला अल्प विश्वासी। ये ग्यारह जो बैठे थे उसको कौन सा सर्टिफिकेट मिला? पक्के अविश्वासी। काश तुम इत अल्प विश्वासी भी बन जाओ आज की तारीख में, पानी पर तो चल पाओगे। <laughs> और सब चेले जब नाव में पतरस घुस गया होगा, चेले का सोचते होंगे, हम्म, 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 नहीं, बुलाए गए बहुत है, चुने हुए कम है। बुलाए गए बहुत है, चुने हुए कम है। Hallelujah, hallelujah. पतरस एक अच्छा दामाद था। हम्म, सुना क्या मैंने कुछ कहा? कितने दामाद है इधर? कोना कोना लगन થઈ ગયા છે ભાઈ લોકોના? हम्म। हाँ, पतरस एक अच्छा दामाद था। उसकी सास जब बीमार पड़ी तो वो दुआ कर रहा था वो चंगी हो जाए। आजकल के दामाद कैसे हैं? सास बीमार पड़े वो दुआ करे प्रभु उचली ले आने आने ले ले। हालेलुया। पतरस अच्छा दामाद था। और जब उसे देखा उसकी सास बीमार थी, वो प्रभु को अपने घर लेकर आया और कहा मेरी सास बीमार है। और प्रभु ने उसको सिर्फ स्पर्श किया, बुखार तभी उतर गया और वो उठकर यीशु की सेवा करने लगी। पतरस एक अच्छा दामाद था। मेरी सास सात साल मेरे साथ मेरे घर में रही, सात साल। और मेरी सास से कहा मैं मरूंगी तो तेरे हाथ में ही मरूंगी, मेरे हाथ से नहीं। मरूंगी तो तेरे हाथ में ही मरूंगी, तेरे हाथ से नहीं। और मेरी सास मेरे हाथ में ही मरी। और मलयालम बोलती थी और मुझे मलयालम नहीं समझता है। तो मरते वक्त कुछ बोली, पप, मुझे क्या मालूम क्या होता है, पप, वो बोलकर मर गई। मेरी वाइफ, उसकी तीन बहनें भी थी, सब पीछे पड़ गए। मम्मी ने तुझे क्या बोला, मम्मी ने तुझे क्या बोला? मैं बोला मम्मी पप बोली और मर गई। हाँ, ये लोग मानने के लिए भी तैयार नहीं है। फिर दफन विधि हो गई, सब हो गई। घर पे आया, स्त्रियों का स्वभाव क्या है, छोड़ने का नहीं।
स्त्रियों का स्वभाव क्या है? छोड़ने का नहीं। जब घर पे आए सब हो गया, वापस ये चार जन मेरे पीछे पड़ गए। मम्मी ने क्या बोला? पापा बोलता तू झूठ बोल रहा है। अब मैं करूं क्या, मुझे पीछा छुड़ाना है। फिर मैंने बोला मम्मी ने ये बोला है आप चारों बहन मिलकर मुझे एक करोड़ रुपया देने। આજે અઢાર વર્ષ થઈ ગયા, કોઈએ પૂછ્યું જ નથી। हालेलुया। पतरस एक अच्छा दामाद भी था। अब आते हैं पतरस को लेकर और आगे। हम्म, आप सुन रहे, समझ रहे? हाँ, मोड़ आएगा बहुत जल्दी आपकी भी लाइफ में अगर आप सुन रहे तो। कौन सा मोड़ आएगा अंत में बताएंगे। अब मजे की बात, प्रभु और अपने चेले घर के अंदर में बैठे थे और पतरस बाहर था और मंदिर का कर लेने वाला आया। बोला पतरस इकड़े इधर आ, यस, तू और तेरा स्वामी हाँ, कर भरते हैं क्या? <laughs> हो, बोले भरते हैं, भरते हैं। अब प्रभु अंदर थे, पतरस बाहर था। जैसे पतरस घर के अंदर आया तो प्रभु ने उसको पूछा, पतरस कर कौन भरता है, यहाँ की संतान या पराए? पतरस चौंक जाता है कि यीशु को कैसे पता चला। पतरस चौंक जाता है, यीशु को कैसे पता चला? तो पतरस ने कहा, प्रभु पराए, हम तो बेटे हैं, लेकिन लोग ठोकर ना खाए, पतरस अपना कर भर दे। <laughs> पतरस બોલે છે પૈસા ક્યાં છે? બધાનો એ જ પ્રોબ્લેમ છે આજે, પૈસા ક્યાં છે, પૈસા ક્યાં છે? બધાનો પ્રોબ્લેમ, Bible માં બી એ જ પ્રોબ્લેમ, પૈસા ક્યાં છે? હા, અંબાની બી કહે છે પૈસા ક્યાં છે, જુથાની બી કહે છે પૈસા ક્યાં છે. હાલેલુયા. हाँ हाँ, પૈસા ક્યાં છે? प्रभु ने कहा पतरस एक बंसी ले, एक लाठी ले, हुक लगा, जाके पानी में डाल, पहली मछली खोल, सिक्का निकाल, कर भर दे। पतरस बोलता है प्रभु थाम एक मिनट, क्या बोला? बंसी ले, हुक डाल, पहली मछली मुंह खोल, सिक्का निकाल, कर भर दे। पतरस बोलता है पूरी जिंदगी मछली पकड़ी, अगर मच्छी के मुंह से ही सिक्कन, सिक्के निकल जाते, कड़की कब की सुधर जाती।
ये क्या नया है, ये क्या नया है। हालेलुया। जो यीशु के साथ चलना चाहता है उन मार्गों में ले चलेगा जिन मार्गों में से अभी तक आप चले नहीं हैं। मोड़ आएगा बहुत जल्दी। Hallelujah, hallelujah. अभी पतरस को बड़ी जाल, बड़ा जल, बड़ी नाव की आदत, और लोगों ने उसको वैसे ही देखा था, बड़ी जाल, बड़ा जल, बड़ी नाव। अब पतरस एक बंसी लेके जा रहा है, लाठी। लोग बोलते देख देख, फुल टाइम आने के बाद इसकी हालत देख, फुल टाइम आने के बाद इसकी हालत देख। पहले तो बड़ी जाल, बड़ी जल, बड़ी नाव थी, अब एक लाठी लेके जा रहा है। ए इधर आ पतरस, <laughs> सु थई गયું। <laughs> पतरस बोलता है आज एक मच्छी मिलेगी, उसमें से सिक्का मिलेगा। <laughs> लोग बोलते थे पहले आधा पागल था, अब ये पूरा पागल हो गया। ये पहले फुल टाइम વાળાને લોકો ગાંડા જ સમજે, અને આપણે ગાંડા રહ્યા તે જ સારું। हाँ? लोग बोलते हैं पहले आधा पागल था, अब ये पूरा हो गया, जाने दे बोले। अब पतरस गया, हाँ, डाला अपना हुक। अभी पतरस अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बू अस्सी नब्बे पूरे सौ नहीं बोल रहा है, है ना? अपन कभी तुक्का मारते ना, चिट्ठी डालते ना, आ नहीं पेलू पेलू नहीं, पीड़ू पीड़ू नहीं, लाल लाल नहीं, हरू कट, पहली मछली फट से पकड़ा, मुंह खोला, पतरस चौंक गया। क्यों? प्रभु ने कहा था मच्छी में से सिक्का निकलेगा, तेरा और मेरा दोनों का कर भर देना। इसका अर्थ है मछली सिंगल थी और सिक्का डबल। कोई हालेलुया नहीं कहेगा? Hallelujah, hallelujah. हाँ हाँ, ध्यान से सुनना। आपके शहर में प्रॉपर्टी टैक्स आता है, घरपट्टी आता है, आप भरते हैं? અહીંયા આવે કે નહીં ઘરપટ્ટી આવે ना બધાને ભરવા? हमारे वसई में भी आता है। तो जुलाई में बिल आ जाता है, नवंबर तक आपको भरना है। अक्टूबर एंड में बड़ी बड़ी जीप पर स्पीकर लगाकर वो लोग मराठी में बोलते हैं, काहीतरी करा कर भरा।
जोरानी बोला काहीतरी करा कर भरा। बहन लोग बोलो काहीतरी करा। बोला जोरानी काहीतरी करा कर भरा। भाई लोग हो बराबर भरा। और वो चिल्लाते काहीतरी करा कर भरा, कुछ भी हो जाए मंदिर का कर भरना ही पड़ेगा, उसमें से भाग नहीं सकते। नहीं भरता वो चोर है, चोर। सीधी बात है। बुरा लगा आपके बुरे दिन शुरू, मुझे क्या, <laughs> मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। <laughs> काहीतरी करा, काय काहीतरी करा कर भरा। एक Bible स्कूल थी, वो कर्जे में आ गई, कर्जे में आ गई और केस हो गया। ये सच्ची कहानी है। और लोगों ने जिन्होंने केस किया था, समय बीतता गया, तारीख ढलती गई, अब आखिरी दिन आ गया और बोला अगर आज शाम को चार बजे तक आपने अगर पैसे नहीं भरे हैं तो जो भी आपकी संपत्ति है उसको हम ले लेंगे। तो Bible स्कूल के डीन, प्रिंसिपल, सेक्रेटरी सब धनाधन प्रार्थना करने लगे, प्रभु निकाल, प्रभु बचा। उसमें से एक जो मेंबर था वो थोड़ा एड़ा था, एड़ा। एड़े लोगों की जरूरत है प्रभु के राज्य में, एड़े लोगों की बहुत जरूरत है, पढ़े लिखों का काम नहीं, एड़े लोगों का काम है। हालेलुया। एक एड़ा था, उसने कैसी प्रार्थना की सुनो। उसने ये प्रार्थना की, उसने कहा प्रभु हजार पहाड़ के जानवर तो तेरे हैं, दो पहाड़ के जानवर बेच दे और पैसे भेज दे। हालेलुया। एड़ा था ये, और उससे ये प्रार्थना की, हजार पहाड़ के जानवर तो तेरे हैं, बोलो दो पहाड़ के जानवर बेच दे और पैसे भेज दे। अब दूसरे मेंबर सुन रहे, बोलते गांडो छे, गांडो छे, लेकिन उसकी प्रार्थना में दम था। सभी जन जुड़ गए, दो पहाड़ के जानवर बेच दे पैसे भेज दे, दो पहाड़ के जानवर बेच दे पैसे भेज दे, दो पहाड़ के जानवर बेच दे, भेज देगा।
हालेलुया। प्रार्थना के कुछ समय बाद नॉक नॉक, यस कौन है? आ लो पैसा। अरे थैंक यू थैंक यू। एड़ा उठा, ए इधर आ, इधर आ, कहां से लाया पैसा? हे, अब भी दो गाड़ी जानवर बेचे, ये उसके पैसे। हालेलुया। मच्छी खोल, सिक्का निकाल, मच्छी एक, सिक्का डबल, तेरा और मेरा दोनों का कर भर दे। काहीतरी करा। आओ सभा समाप्त करते, अपना काम हो गया। हाँ, दो पहाड़ के जानवर, दो पहाड़ के जानवर, दो पहाड़ के जानवर बेच दे, पैसे भेज दे। जब हम ये कहते हैं कि हजार पहाड़ के जानवर तेरा है, सोना भी तेरा है, चांदी भी तेरी है, हम जिम्मेदारी अपने ऊपर नहीं रखते, हम जिम्मेदारी परमेश्वर पर डाल देते। हालेलुया। अब आते हैं मोड़ पर, <clears throat> अब आते हैं मोड़ पर। ध्यान से सुनना अब जो हम कहने वाले। इसके बाद प्रभु गेत्सेमनी, इसके बाद प्रभु गेत्सेमनी में जाने वाले, और गेत्सेमनी में उसने प्याला था, पिता का प्याला। ध्यान से सुनना, अभी हमारे पड़ोस में हम जा रहे थे, उसका आदमी मर गया हार्ट अटैक से, और वो घर वाले आए रोते धोते, बोला पहाड़ टूटला आमच्यावर, पहाड़ टूट गया, ऐसा लगता है कि समुंदर आ गया हमारे ऊपर में, हमारा घर का आदमी मर गया। We just prayed, ऐसे ठीक है, थैंक यू, वी प्रेड, और उनको छोड़ दिया। ध्यान से सुनना, यीशु मसीह किस तरह से देखता है। आंखें तो है, नजर है क्या? आंखें तो है, नजर है क्या? परमेश्वर पिता ने पूरे मानव जाति का पाप उस पर रख दिया। आदम से लेके यीशु मसीह 6000 वर्ष का, 6000 वर्ष के इतिहास का मानव जाति का पाप उस पर रख दिया। और यीशु मसीह क्रूस पर चढ़ाए जाने के बाद उसके दूसरे आगमन तक का पाप उस पर रख दिया। अगर उसकी क्षमता और उसका वॉल्यूम समझे तो पहाड़ों से भी, पहाड़ से भी बड़ा हो सकता है, लेकिन तभी भी यीशु ने उसको प्याला ही कहा।
तभी भी यीशु ने उसको प्याला ही कहा। क्यों? उसे मालूम था उसे संभालने की जरूरत नहीं है, संभालने वाला बाप है। संभालने वाला वो नहीं है, संभालने वाला बाप है। इसलिए आज जब बड़ी से बड़ी तकलीफ आ जाए, क्रूस की ओर देख लेना, क्रूस की ओर देख लेना। और वो तकलीफ शायद हटे नहीं, शायद टले नहीं। ये प्याला हट जाए, ये प्याला टल जाए, वो प्याला शायद हटे नहीं, वो प्याला शायद टले नहीं, लेकिन प्रभु अपने स्वर्गदूत को भेजकर ताकतों को जरूर बढ़ाएगा, जरूर ताकतों को बढ़ाएगा। Hallelujah, hallelujah. अब पतरस, मेरा समय आ रहा है कि तुम सब ठोकर खाओगे, चरवा मारेगा, मार खाएगा, मारा जाएगा और तुम सब तितर बितर हो जाओगे। मरकुस लिखता है रखवाला मारा जाएगा और तुम सब तितर बितर हो जाओगे। पतरस कहता है, हम्म, सब लोग खाए तो खाए, मैं नहीं खाऊंगा। यानी कि पतरस अपने आप को दूसरों से अच्छा साबित करने की कोशिश करता है। ये मेरे और आपकी सबकी तकलीफ है कि हम और आप अपने आप को दूसरों से अच्छा साबित करने की कोशिश करें। तो प्रभु ने कहा, पतरस तू नहीं, तुम सब भागोगे। और पतरस तुझे मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि पतरस से क्या कहा था? पतरस से कहा था, मैं तेरे साथ बंदीगृह में भी जाने के लिए तैयार हूं और तेरे साथ मरने के लिए भी तैयार हूं। पतरस को प्रभु ने कहा, तू तीन बार इनकार करेगा, उसके बाद मुर्ग अपनी बांग जरूर देगा। Hallelujah, hallelujah. हाँ, लूका रचित सुसमाचार में प्रभु कहता है, तुम लोगों को शैतान ने मांग लिया है कि तुमको गेहूं के समान फटके। क्यों? भूसा अलग और गेहूं अलग किए जाए। ना ध्यान से सुनना, यीशु मसीह के वाक्य क्या लिखता है कि तुम लोगों को शैतान ने मांग लिया है। इसका अर्थ है शैतान भी प्रार्थना करता है, शैतान भी प्रार्थना करता है। और वो किसको मांगता है? अगुवों को मांगता है। वो किसको मांगता है? जिसके अंदर में गेहूं की ताकत है उसको मांगता है। वो उसको मांगता है जो प्रभु के राज्य का कार्य करना चाहता है, उसको मांगता है। पतरस तुझे गेहूं के समान फटकेगा और भूसे से तू अलग किया जाएगा। कब पतरस को फटकाया? कब फटकाया?
गेत्सेमनी में वो तलवार लेकर आया था और जब मलकस यीशु को बांध रहा था और पतरस से तलवार निकाली और मलकस की गर्दन उड़ाना चाहा, लेकिन मलकस से अपना सर हटा दिया तो उसका कान कट गया। और प्रभु ने तुरंत कहा, पतरस तलवार अंदर रख, जो तलवार से जीते वो तलवार से मरते। मेरा राज्य तलवार का नहीं है, मेरा राज्य क्षमा का है। मेरा राज्य तलवार का नहीं है, मेरा राज्य क्षमा का है। और फट से उसको छुआ और मलकस के कान को चंगाई मिल गई। नाउ क्या कारण था प्रभु ने मलकस को चंगाई दी? ध्यान से सुनना। उन दिनों में रोम सरकार के कोई भी कर्मचारी को कोई भी जान की हानि पहुंचाएगा उसको क्रूस पर लटकाया जाएगा। तो गोलगोथा पर चार क्रूस रहते थे, चार रहते थे। और प्रभु नहीं चाहता था कि पतरस क्रूस पर चढ़े, क्योंकि पतरस का काम बाकी था। पतरस का काम बाकी था, इसलिए प्रभु ने मलकुस को छुआ और उसको चंगाई दे दी। लेकिन उस क्षण था कि पतरस जो था गेहूं और छिलके से अलग हो गया था। और अब हम देखते हैं कि एक्चुअली जब प्रभु को पकड़ा और हम देखते हैं महायाजक के आंगन में उसे रखा गया और लोगों ने कहा ये भी गलील भाषा बोलता है, ये भी उन्हीं में से का है, इसकी जुबान से लगता है कि ये भी यीशु का चेला है। हाँ, जुबान आपको है? जीभ है आपके पास? हाँ कि ना? हाँ। कोई भी बीमारी हो जाए डॉक्टर के पास जाओ, पहले जुबान चेक करता है, आ, वो भी टॉर्च डालकर। मैं डॉक्टर को पूछता हूँ तुझे ऐसे नहीं दिखता है क्या? नहीं, बोले जुबान ऐसी है कि टॉर्च लगता है, टॉर्च लगता है जुबान को। हालेलुया। और ध्यान से सुनो, अगर डॉक्टर जुबान को चेक करता है और जुबान फट गई है, सूख गई है, थोड़ी सी काली पड़ गई है, तो डॉक्टर कहेगा मुबारक हो, तेरे पास्टर को बोल खड्डा रेडी रखने के लिए, तेरे पास्टर को बोल खड्डा रेडी रखने के लिए। जिस तरह जुबान मेरी शारीरिक अवस्था बता देती है, उसी तरह मेरी जुबान का वापर मेरी आत्मिक अवस्था को बता देगी।
हालेलुया। पर पूरा शरीर ड्राई है, सूखा हुआ है पूरा शरीर। जुबान 24 तास गीला रखा है, 24 तास। और जुबान में स्मरण शक्ति है, याद शक्ति है। आप किसी के घर पे अच्छा खाना खा लो, हम्म, और आपको याद रहता है यहाँ ये खाया था। कुछ साल पश्चात जब आप जाते हैं, आप बोलेंगे हम्म, हम्म, તમે વાંગી જ બનાવજો, नहीं मशरूम બનાવજો, मशरूम मशरूम मशरूम, તમે મશરૂમ બનાવજો, કારણ કે બહુ સ્વાદિષ્ટ હતું। जुबान को याद रहता है। एक दूसरी जुबान की खास बात, 24 तास गीली है, 24 तास गीली है। और प्रभु ने इसको गीला क्यों रखा है कि बाबा ये आग न लगाए, ये आग न लगाए। और बराबर हमारी जुबान से हम लोगों के जीवनों में आग लगाते हैं। एक ने दूसरे से कहा कल नरेश भाई को काली पीली उल्टी हुई। दूसरे ने तीसरे से कहा कल नरेश भाई को काले कौवे जैसी उल्टी हुई। तीसरे ने चौथे से कहा कल नरेश भाई को उल्टी में काला कौवा निकला। ओ गॉड, बात कहाँ की कहाँ पहुंच जाती है ये जुबान के कारण। और पतरस अगर पकड़ा गया तो जुबान के कारण। और पेंतिकुस्त के दिन उनके ऊपर में आग के गोले नहीं थे, आग सी जीभें उन पर आकर ठहर गई। आग के गोले नहीं, आग सी जीभें उन पर आकर ठहर गई। और वे अन्य अन्य भाषा में बात करने लगे। और 16 राष्ट्र से लोग यरूशलेम आए थे, 16 राष्ट्र से लोग यरूशलेम आए थे। और उन्होंने सुना ये तो अनपढ़ गवार लोग हैं, लेकिन ये तो हमारी भाषा में, अपनी अपनी भाषा में परमेश्वर की बड़ाई कर रहे। तब उन्होंने जाना ये वो लोग हैं जो यीशु मसीह के साथ थे। आपकी जुबान बता देगी कि आप किसके साथ में हैं। हेलो, आपकी जुबान बता देगी आप किसके साथ में है। इसलिए बोलते हैं जुबान संभाल के। इसलिए शब्द कम हो जब तू यहोवा के भवन में आए, क्योंकि वो सिंहासन पर बैठा है और पृथ्वी उसकी पाँव की चौकी है। इसलिए जब तू आए तेरे शब्द कम होने चाहिए। Hallelujah, hallelujah. हम्म, हम्म, पतरस का विश्वास नहीं चला गया, पतरस अपना साहस खो बैठा। Faith was not lost in Peter's life, his courage was lost. विश्वास हमारा स्थान पर रह सकता है और रहेगा। प्रॉब्लम है शायद हम साहस खो बैठे। कल शाम हम विजय भाई से बात कर रहे थे, इसी बात चल रही थी। हम सब कहते हैं अंत तक हम वफादार रहे, वो विश्वास है, लेकिन साहस रहेगा क्या, वो सवाल है। तो पतरस का विश्वास था लेकिन साहस खो बैठा। अब्राहम के पास विश्वास था लेकिन साहस खो बैठा, इसलिए कहा सारा मेरी पत्नी नहीं है, मेरी बहन है। क्यों? विश्वास से खो बैठा, वो साहस खो बैठा। मूसा सबसे दीन, सबसे दीन, पूरे मनुष्य जाति में सबसे दीन, जिसके सामने यहोवा आमने सामने बात करता था, वो विश्वास नहीं खो बैठा, वो साहस खो बैठा। साहस खोने के कारण लोगों की लगातार कुड़कुड़ाहट, चट्टान को कहने से पहले उसे चट्टान को मार दिया। खैर प्रभु ने अपना काम किया, लेकिन मूसा उस देश को देख न सका जिसमें दूध और मधु की नदियां बहती थी, वो उसे देख नहीं सका। प्रॉब्लम पतरस का, प्रॉब्लम अब्राहम का, प्रॉब्लम मूसा का, प्रॉब्लम मेरा और आपका क्या है? विश्वास अपने स्तर पर है, शायद साहस की कमी हो गई है, शायद साहस की कमी हो गई है। और पतरस का साहस जता गया था, इसलिए उसने इनकार किया। और जैसे ही तीन बार इनकार किया, कुकड़े खोक। एंड ल्यूक सेस उस समय यीशु मसीह पतरस को देख रहा था, और उसका देखना पतरस को गिराना नहीं था, उसका देखना यह कहना था, पतरस साहस कम हो गया है, अपनी जगह पे बने रहना, अपनी जगह पर बना रहना, तेरा साहस वापस बढ़ जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। हाँ हाँ। और फिर हम देखते हैं कि क्या हो गया। नाउ मुख्य बात अब बताना चाहता हूं, क्या दिखता था। Bible लिखती है यहूदा के मन में शैतान ने बात डाली कि वो यीशु को पकड़वाए। यहूदा के पास थैली थी, यहूदा उसमें से पैसे निकाल लेता था। प्रभु को मालूम था ये चोर है, प्रभु को ये मालूम था हाँ, कि ये पैसे चोरी कर रहा है। दोस्त ध्यान से सुन लेना, सेवकाई में लोग मेरे और आपके पैसे लेकर भाग जाएंगे, लेकिन मेरी और आपकी सेवकाई लेकर नहीं भाग सकते।
हालेलुया। प्रभु को मालूम था यहूदा पैसा लेकर भाग सकता है, लेकिन यीशु मसीह की सेवकाई लेकर नहीं भाग सकता है। प्रभु को यह मालूम था। आमीन। अब फिर जब उससे रोटी ली तब शैतान उसमें समा गया। पहले मन में बात डाली और जब अंतिम प्रभु भोज फसह का लिया, शैतान उसमें समा गया। और जैसा ही शैतान उसमें समा गया, तब प्रभु ने यहूदा से कहा, तुझे जो करना है तू जल्दी से कर ले। ध्यान से सुनना, शैतान उसमें समा गया था, लेकिन नियंत्रण प्रभु यीशु का था। जब तक प्रभु ना कहे यहूदा जा नहीं सकता है। गुड न्यूज आज भी यही है, शैतान भले समा जाए, नियंत्रण तो प्रभु यीशु मसीह का ही रहेगा। नियंत्रण तो प्रभु यीशु मसीह का ही रहेगा। यहाँ यीशु बंधा हुआ है, लोग उसे मार रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लोग सोचते हम जीत गए हैं, लेकिन मुर्गे की बांग जब हुई तब पतरस पहचान लिया, कुछ भी हो जाए, हम हारे हुए दिखते हैं, त्यागे हुए दिखते हैं, पीछे हटाए हुए दिखते हैं, लेकिन मुर्गे की बांग साबित कर देती है, नियंत्रण तो प्रभु यीशु मसीह का ही रहेगा। Hallelujah, hallelujah. Now आपने जानवर पाले होंगे, कुत्ता पाला है, शेर भालू पाला है, पाल लो। कुत्ते पालते हैं, मिट्ठू पालते हैं, तोता है ना। और कुत्ते को जब शू करेंगे वो चिल्लाना शुरू करेगा। मिट्ठू को बोलेंगे तू केम छे, वो भी जवाब देगा सारो छे। मिट्ठू क्यों पिंजरे में है? क्योंकि वो पराई भाषा बोलता है, और जब पराई भाषा बोलेगा वो जरूर पिंजरे में रहेगा। એટલે આપણે મિટ્ટુને રાખીએ, આપણી ભાષા બોલે, पराई भाषा बोलता है इसलिए मिट्टू बेचारा पिंजरे में है। हाँ हाँ। अब आप लोगों ने मुर्गी भी पाली होगी, मुझे नहीं चाहिए, पाला है कि नहीं आप लोगों ने? हाँ, विजय भाई ने भी पाला है, एकदम हेल्दी છે, ખાઈ પીને ફિટ છે તમારા મરઘા। ना दस हजार रुपये की शर्त आपको मेरी तरफ से, मुर्गे को पकड़ो और बोले बोल कुकड़े कुक, कभी नहीं बोलेगा। दस हजार रुपए की शर्त लेकर आओ पांच मुर्गे को शाम को, नहीं बोला तो फिर हम उसकी सब्जी बनाएंगे।
हाँ? बुला लो मुर्गे को, बोल कुकड़े कुक, नहीं बोलेगा। हाँ हाँ, ध्यान से सुनना। वो झुका हुआ था, बैठा हुआ था, बंधा हुआ था, ठट्ठा उड़ा रहे थे, चेले इनकार कर रहे थे, पतरस कोने में था, लेकिन मुर्गे ने बांग दी। और मुर्गे की आवाज को किसने निकलवाया? यीशु मसीह ने निकलवाया। ये कहते हुए कि जहां से अपेक्षा नहीं की है प्रभु वहीं से काम करा लेता है। जहां से अपेक्षा नहीं की है प्रभु वहीं से काम करा लेता है। तीन बार इनकार किया, कुकड़े को फूट फूट कर रोया। हम्म, अब यीशु मसीह बोलते हैं मैं गलील में तुम्हें मिलूंगा। दस मिनट में समाप्त करीશ, ચાલશે? ચાલુ રાખો. Thank you. બેસો બધા, આજે કોઈ જવાનું નહીં. હા, પાણી પી લે બેન. दो पहाड़ के जानवर, आ, सब लालची लोग हैं इधर। हालेलुया। आमेन। पतरस, मुर्गा बांग, मैं तुम्हें गलील में मिलूंगा। प्रभु ने कभी भी उसके बारे में की बात अधूरी नहीं बताई, पूरी बताई। सबसे पहले तुम में से एक पकड़वाएगा, दूसरा बहुत दुख भोग दूंगा, तीसरा पिता अपना मुंह मुझसे फेर लेगा, चौथा क्रूस पर मैं मारा जाऊंगा, गाड़ा जाऊंगा और तीसरे दिन जी उठूंगा, ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। परमेश्वर यीशु मसीह ने अपनी बातें पूरी बताई। चेले समझ नहीं पाए क्योंकि उनको समझना नहीं था, उनको समझना नहीं था। समझा रहा हूं क्यों। हम्म, अब वो जी उठे। अब हम यूहन्ना के आखिरी अध्याय में, वहां जाने की जरूरत नहीं, हम आपको बताते। यीशु मसीह की बारह की टीम में एक चोर, बचे अकरा। अकरा में से सात मच्छी पकड़ने वाले थे। और प्रभु ने मच्छी पकड़ने वाले को क्यों लिया अपनी टीम में? क्योंकि मछुआरे दिलेर रहते हैं, बड़ा जिगर रहता है उनके अंदर काम में। देखो भारत के मछुआरे कितना जिगर रखते हैं। जब भारत के समुद्र में मछली नहीं मिलती है, श्रीलंका के समुद्र में जाकर मछली लेकर आते।
है ना। और कभी-कभी हमारे दूसरे पड़ोस के देश में भी जाकर मछली लेकर आते हैं। इसलिए आपको मछली पकड़ने वाला बोला है। बोलो मत कि यहाँ बरडीपाड़ा में मच्छी नहीं है। व्यारा जाओ, सोनगढ़ जाओ, नवापुर जाओ, किधर भी जाओ, लेकर आओ, लेकर आओ मच्छी। इसलिए टीम में सात मच्छी पकड़ने वाले थे। यीशु जी उठा, कोई मिनिस्ट्री का कॉल नहीं, कुछ भी नहीं। ये लोग बोर हो गए, बोर। अभी वापस पतरस शुरुआत करता है, मैं मच्छी पकड़ने जा रहा हूं। बाकी छह ने भी कहा डन, आपन पन चालो। वे गए वापस जनासरत की झील पर, मशाले जलाई और अपनी जाले डाल दी। पूरी रात साथ एक दूसरे का पूछ रहे, हम्म, हम्म, ए, हम्म, हम्म, ए, हम्म, हम्म, ए, मिली नहीं। पूरी रात कुछ नहीं मिला। कोई ताली नहीं बजाएगा। और सुबह यीशु मसीह किनारे थे और यीशु मसीह ने कहा, फ्रेंड्स, चले, हम्म, हम्म, तुम्हारे पास मच्छी है क्या? है। पतरस बोलता है यही प्रॉब्लम है, जब नहीं होता तभी लोग मांगते। जिस दिन आपके घर में टमाटर नहीं है उसी दिन पड़ोसी पूछेगा, भाभी बेचे के? जिस दिन आपके घर में शक्कर नहीं, पड़ोसी आकर पूछेगा शाकर छे के? और हम बोलेंगे नती, मनी मन बोलेगा झूठा कहीं का, है ना। पतरस बोलता है हम्म, नहीं है, जाल को दाहिनी ओर डाल। जाल को दाहिनी ओर डाला, 153 बड़ी मछलियां आ गई। बड़ी मछली, बोलो बड़ी मछली। भूख लागी છે કે તમને? बोलो बड़ी मछली। हाँ, इस कारण प्रभु ने छोटी को जाने दिया। एक समय आएगा कि जाल में इतनी डाल देगा कि फटने लगेगी, मतलब उसमें बड़ी और छोटी दोनों है। और एक समय आएगा वो छोटी को जाने देगा और बड़ी को दे देगा। दुआ करते कि वो सीजन प्रभु अपनी मिनिस्ट्री में लेकर आए।
दुआ करते हैं कि प्रभु वो सीजन मेरे और आपकी मिनिस्ट्री में लेकर आए। हालेलुया। और क्यों एक सौ तिरपन? हम गुजराती आंकड़े में अटक जाते। क्यों डेढ़ सौ नहीं, क्यों एक सौ साठ नहीं, क्यों एक सौ तिरपन? मैंने इस पर चार महीना मनन किया तब मिला है। आपको चार सेकंड में मिल जाएगा। આ રાંધેલું છે ને, pure mutton, pure mutton. Hallelujah. क्यों डेढ़ सौ नहीं, क्यों राउंड फिगर एक सौ साठ नहीं, पचहत्तर नहीं, बयासौ नहीं, क्यों एक सौ तिरपन? ध्यान से सुन लेना। मैथ्यू, मार्क, ल्यूक, जॉन, चारों सुसमाचार में एक एक जन को व्यक्तिगत रूप से यीशु मसीह ने परमेश्वर के राज्य के बारे में बताया और उन्होंने प्रभु के राज्य को ग्रहण किया। वो चारों सुसमाचार में एक एक जन गिन के एग्जैक्टली एक सौ तिरपन जन है। और प्रभु कह रहा है, पतरस, याकूब, यूहन्ना, मैं तो जा रहा हूं, ये एक सौ तिरपन भी आपको सौंप के जा रहा हूं। हालेलुया। और जब एक सौ तिरपन आ गई, यूहन्ना चिल्ला उठा, ये तो प्रभु है। और पतरस नंगा था। हाँ, पतरस नंगा था। नूह नंगा था। नूह क्यों नंगा था? क्योंकि जो दर्शन समाप्त हो गया उसके बाद उससे प्रभु को कभी पूछा नहीं इसके बाद क्या, इसलिए नंगा हो गया। दो दिन की सभा समाप्त हो जाएगी, उसके बाद क्या, प्रभु से पूछ लेना। दर्शन रहेगा तो पूरे वस्त्र पहने हुए रहोगे, दर्शन नहीं रहेगा तो नंगे पाए जाओ। हालेलुया। सुलेमान नंगा पाया गया। सुलेमान क्यों? अनेक स्त्रियां ब्याह ली जिसकी मनाही प्रभु ने उसको की थी, नग्न पाया गया। लूत नंगा पाया गया क्योंकि लूत ने अपने मनपसंद की जगह को चुन लिया, खुदा की पसंद को नहीं चुना। और वो आदमी भी नंगा पाया गया। जब गेत्सेमनी में वो आया था तौलिया डालकर देखने के लिए कि क्या हो रहा है, उसको पकड़ा, वो अपना तौलिया छोड़कर भाग गया। क्यों? उसको पराया काम पसंद नहीं था, पराया जिम्मेदारी उसको पसंद नहीं थी। नंगे पाए हो जाओगे। इसलिए वो लिखता है, हमारी देह कराती है कि ये शरीर, ये पृथ्वी का डेरा गिर जाए और हम स्वर्गीय भवन को पहन ले, ताकि हम खुदा के सन्मुख नंगे ना पाए जाए।
आदम और हवा नंगे पाए गए। क्यों? जो दर्शन दिया गया था उससे उत्तम दर्शन के पीछे पड़ गए, क्योंकि वो उत्तम दर्शन शैतान ने झूठ से उसको दिया था। जो दर्शन कलीसिया का है उस दर्शन में बने रहोगे तो वस्त्र धारण करे हुए रहोगे। कलीसिया के दर्शन से हट कर चलोगे तो नंगे पाए जाओगे। अब कोई ताली नहीं बजा रहा है। पतरस नंगा पा गया, तौलिया ला, अंगोछा लिया, तैर के किनारे पहुंच गया। अब मोड़ आएगा। Keyboard please. और Bible लिखती है सब चुप थे। क्यों? जब वे किनारे पहुंचे, यीशु मसीह के पास आग पर रोटी और मछली थी। अभी वो कहां से आई मुझे मत पूछो, वो सृष्टि करता है, वो सृष्टि करता है। और प्रभु ने एक अद्भुत बात कही, पतरस, यस, तेरी जो मछली है ना, मैं कुछ आपको दिखाना चाहता हूं। आज अगर सुखी होना है तो, हाँ सामिल भाई आओ ને, सॉरी, આ રાખો તમારા પાસે, પાછું આપી દેવાનું, સામે આવી જાઓ। यीशु मसीह, उनकी मछली, उनकी रोटी। प्रभु ने कहा चेलों से, तुमने जो मछली पकड़ी है, એનું મુંહ खोलो, इसके साथ मिला दो, हम दोनों मिलके खाएंगे। आज प्रभु चाहता है, उसके पास तो है ऑलरेडी, लेकिन जो आपके पास है उसको मिला दो, प्रभु के साथ वो एक हो जाएगा, प्रभु के साथ वो एक हो जाएगा। और प्रभु आज वही चाहता है। Thank you. और फिर वो खाने बैठने से पहले पतरस, हाँ प्रभु, क्या तू मुझसे प्रीति रखता है? प्रेम नहीं पूछा। प्रेम और प्रीति में अंतर है। प्रेम मौसम के अनुसार हो सकता है, आज गर्म है, कम लोग आए। प्रीति का अर्थ है कुछ भी हो जाए हम जाएंगे। हालेलुया। ये है प्रेम और प्रीति में फर्क। आज घरवाली को पूछ लेना, પ્રેમ કરે છે કે પ્રીતિ, અને પછી જો કેટલો માર પડશે। હાલેલુયા. તારા લગ્ન થયા એટલે દુઃખી છે બિચારો। બાળક સાહેબ કરી નાખો કઈ। વિજયભાઈ હવે લાલ દેખાય જો. आओ ताड़ियों धन्यवाद આપે. प्रभु से प्रेम नहीं प्रीति चाहिए। प्रभु से प्रेम नहीं प्रीति चाहिए। कुछ भी हो जाए एक समान मोहब्बत बनी रहेगी। पतरस, तू मुझसे प्रीति रखता है? हाँ प्रभु रखता हूं। मेरे मेमनों को चरा। Thank you. कुछ समय बाद पतरस, तू मुझसे प्रीति रखता है? अब ये वैतक गया। पतरस बोलता है प्रभु तुझे तो सब कुछ मालूम है। क्या मालूम है? मैं इनकार करूंगा और मुर्गा बांग देगा। तुझे मालूम है, तुझे मालूम है, तुझे सब कुछ मालूम है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूं। तो प्रभु ने कहा मेरी भेड़ों को चरा। तीसरी बार प्रभु ने पूछा, कभी परमेश्वर ने तुलना वाला प्रेम नहीं किया, पहली बार पतरस के साथ तुलने वाला प्रेम किया, तुलना, कंपैरेटिव। प्रभु ने पूछा पतरस क्या तू मुझे इनसे अधिक प्रेम करता है? देखो आजू बाजू, जल्दी देखो, आजू बाजू देखो। हाँ, मन में सवाल है आज, क्या आपके बाजू वाले से आप प्रभु को अधिक प्रेम कर रहे हैं? पतरस, क्या तू इनसे अधिक मुझसे प्रेम करता है? पतरस कहता है हाँ प्रभु। प्रभु ने कहा मेरी भेड़ों को चरा। तीन बार इनकार, तीन बार पूछना। मुर्गे की बांग ने एक मोड़ लेकर आया, सिर्फ पतरस के लिए नहीं, बाकी ग्यारह भी थे उनके लिए। कौन सा मोड़ लेकर आया? मोड़ ये था कि पहले जब बुलाया तो तुम मछुआरे थे, जिस दिन तुमको बुलाया तुम मछुआरे थे। साढ़े तीन वर्ष में तुमको कलाम मिल गया है, मेरे वचन से तुम शुद्ध हो गए हो, तुमने मुझे भी देखा है, तुमने पिता को भी देखा है। मेरे झूठने के बाद मेरी आत्मा तुम्हें देगा, वो तुम्हारी सहायता करेगा। मोड़ कौन सा था? मेरी भेड़ों को चरा, मेमनों की देखभाल कर, भेड़ों की चरा। मोड़ ये था कि पतरस अब से तू मच्छी मार नहीं बनेगा, अब तू चरवाहा बन जाएगा।
तू अब मच्छी मार नहीं बनेगा, तू अब चरवाहा बन जाएगा। जूने जितने भी चर्च बनते थे उसमें मीनार होती थी और उस पर एक मुर्गा रखते थे। हाँ, बॉम्बे में भी एक मुर्गा चर्च है, कलकत्ता में भी मुर्गा चर्च है, चेन्नई में तीन मुर्गे चर्च है। मुर्गा क्यों रखते थे? दिशा दिखाने के लिए नहीं। मुर्गा रखा था पतरस को लेकर यह समझाने के लिए, तुम कितना भी इनकार कर लो, खुदा का अनुग्रह तुम पर बना रहेगा। वो मुर्गा की निशानी थी, वो मुर्गे की निशानी थी कि प्रभु हरेक के जीवन में एक मोड़ लेकर आएगा। आज मच्छी पकड़ने का है तो कल चरवाहा जरूर बनाएगा। हालेलुया। आज शायद हमने इनकार किया होगा, आज शायद हम कर्जे में फंसे होंगे, आज शायद हमारे पास कर भरने के लिए भी कुछ भी नहीं हो। आज खुदा के पास सब कुछ संभव है। और इस वचन से खुदा से दुआ करते हैं, अभी तक आठ साल दस साल मैं वहीं हूं, आज प्रभु एक मोड़ लेकर आ, आज एक बदलाव लेकर आ, आज एक और एक सीढ़ी चढ़ने का मौका दे, क्योंकि मैं तुझसे प्रीति रखता हूं, प्रेम नहीं रखता हूं, मैं तुझसे प्रीति रखता हूं। आइए अपनी आंखें बंद करें, हम आराधना में जाए और प्रभु से कहते, प्रभु मेरा साहस ना छूट जाए, मैं साहस कभी नहीं छोड़ूंगा, साहस को धरे रखूंगा। शायद, शायद मेरा विश्वास निर्बल हो सकता है, लेकिन मेरा साहस कभी निर्बल ना हो। ओ Jesus, Holy Spirit, take over now.
Father, glory.
Yes, thank you, Father. Let's worship Him. Let's worship Him.
Thank you, Father, glory, Master. Yeshu. Thank you, Jesus. Glory, glory. Thank you, Jesus. आराधना करूं मैं पूरे मन
से स्तुति करूंगा संपूर्ण जीवन से तेरी सेवा करूंगा मेरी सारी चीजों से मैं हूँ यहाँ। Thank you, Jesus. आराधना करूं मैं पूरे मन से, पूजा करूंगा संपूर्ण जीवन से, तेरी सेवा करूंगा मेरी सारी चीजों से, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ
प्रभु, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ। तू मेरा शरण स्थान, तू मेरा गढ़ है, संकट में मेरा दोस्त, मेरा प्रभु, तू मेरा शरण स्थान, तू मेरा गढ़ है, संकट में मेरा दोस्त, मेरा प्रभु। आराधना आराधना करूं मैं पूरे दिल से, मैं तुझे ढूंढूंगा संपूर्ण जीवन से, तेरी सेवा करूंगा मेरी सारी चीजों से, मैं हूँ ओ मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ।
आज सुबह
આજ સવારે
पर आकर रुक गया है।
તમને એવું લાગે છે કે આ તમારું જીવન એક સ્થાન પર આવીને અટકી ગયું છે.
आज प्रभु वापस उस स्थिर जल को, जो जल स्थिर हो गया है, उसको बहता हुआ बनाना चाहता है।
આજે ફરી એકવાર પ્રભુ જે અટકેલું જે પાણી છે તેને વહેવાડવા માગે છે.
बहुत बार हमको लगता है 5 साल, 10 साल, 8 साल मैं अभी तक उधर का उधर ही हूं, मेरी उन्नति नहीं हुई है।
ઘણા વર્ષોથી આપણને એવું લાગે છે કે હું જ્યાં ને ત્યાં જ છું, મારી બઢોતી થઈ રહી, રહી નથી એવું તમને લાગે છે.
मुर्गे की बांग दी गई है ताकि प्रभु एक बदलाव और एक मोड़ लेकर आए।
એક મરઘાનો અવાજ આપણને આપવામાં આવ્યો છે જે આપણને આપણામાં બદલાણ લાવી શકે છે.
भोर होते हुए ही मुर्गे की आवाज हम सुनते हैं।
જ્યારે અવાજ, અ, સવાર થતાં જ આપણે મરઘાનો અવાજ સાંભળીએ છીએ.
एक नई दिन, एक नई शुरुआत।
એક નવો દિવસ અને નવી શરૂઆત.
वो मुर्गे की बांग पतरस को नीचे दिखाने के लिए नहीं थी।
જે મરઘો બોલ્યો એ પિત્તરને નીચે બતાવવા માટે, શરમાવવા માટે ન હતું.
वो मुर्गे की बांग दी गई थी, पतरस इसके बाद तेरे जीवन में एक मोड़ आने वाला है।
એ મરઘો બોલ્યો એટલા માટે કે પતરસના જીવનમાં એક નવો મોડ, નવો વળાંક આવવાનો હતો.
मसीह कहता है जब तू मसीह में है तू नई सृष्टि है।
પ્રભુ ઈસુ કહે છે કે તમે ઈસુ ખ્રિસ્તમાં નવી સૃષ્ટિ છો.
और नई सृष्टि कब हो जाती है?
નવી સૃષ્ટિ ક્યારે થાય છે?
जब मुर्गे की बांग हम सुन लेते हैं,
જ્યારે મરઘાનો અવાજ આપણે સાંભળીએ છીએ, જ્યારે આપણે ઈસુને ગ્રહણ કરીએ છીએ.
जब यीशु को हम ग्रहण कर लेते हैं। अभी तक जीवन वहीं का वहीं रह गया है।
જો કદાચ હજુ પણ આપણું જીવન જ્યાં ને ત્યાં જ છે,
प्रार्थना में, भक्ति में, देने में, आराधना में हमारी उन्नति नहीं हुई है।
જો પ્રાર્થનામાં, ભક્તિમાં, આરાધનામાં અને, અ, દે-, આપવામાં જો આપણી ઉન્નતિ નથી થઈ,
हम स्थिर जल बन गए हैं।
આપણે જ્યાં પાણી વહેતું નથી એવા પાણીના સમાન આપણે બની ગયા છે.
विश्वास है आपका,
વિશ્વાસ તો છે આપણી પાસે,
आप साहस खो बैठे हैं।
પણ તમે હિંમત નથી તમારામાં.
मुर्गे की बांग पतरस की साहस को बढ़ाने के लिए था।
મરઘાનો અવાજ પિત્તરના હિંમતને વધારવા માટે હતો.
उन जूनी कलीसियाओं में मुर्गे कलीसिया पर रखे जाते थे, ये चिन्ह के तेरा साहस हमेशा बढ़ता रहे।
આ જૂની મંડળીઓમાં એ મરઘાને એટલા માટે રાખવામાં આવ્યું હતું કે તેઓને હિંમત મળે.
आज हम हिम्मत हार गए हैं,
આજે કદાચ આપણે હિંમત હારી ચૂક્યા છે,
इसलिए एक ही स्थान पर अटके पड़े हैं।
એટલા માટે જ એક જ સ્થાન પર આપણે અટકી રહ્યા છે.
यीशु हमको बहता जल बनाना चाहता है।
ઈસુ આપણને વહેતું પાણી બનાવવા માંગે છે.
जहां जहां भी ये जल जाएगा जीवन उत्पन्न करेगा।
જ્યાં જ્યાં એ પાણી જશે ત્યાં જીવન ઉત્પન્ન કરશે.
आज ये रुका हुआ जीवन नहीं चाहिए,
આજે આ રોકાયેલું જીવન નહીં જોઈએ, વહેતું જોઈએ.
बहता चाहिए। और उसके लिए प्रेम नहीं प्रीति चाहिए।
એના માટે પ્રેમ નહીં, પ્રીતિ જરૂરી છે.
प्रेम मौसम पर और स्वभाव पर हेर फेर और बदल सकता है,
પ્રેમ મોસમમાં અને સ્વભાવમાં એ હેર, અ, ફેરફાર કરી શકે છે.
प्रीति एक समान है।
પ્રીતિ એક સમાન રહે છે.
और साहस ये प्रीति को पैदा करता है।
હિંમત એ પ્રીતિને પેદા કરે છે, ઉત્પન્ન કરે છે.
कितने जन चाहते कि आपकी उन्नति हो।
કેટલા જણા વિશ્વાસ કરીને એવું માને છે કે મારી ઉન્નતિ થાય.
प्रभु ने उसको मच्छी मार से चरवाहा बनाया।
પ્રભુએ પિત્તરને મચ્છીમારમાંથી એક ઘેટા પાળક બનાવ્યો.
आज प्रभु ये बदलाव लाना चाहता है।
પ્રભુ આજ આ બદલાવને લાવવા માગે છે.
मेरे और आपके जीवनों में वो एक उन्नति लाना चाहता है।
મારા ને તમારા જીવનમાં એક ઉન્નતિ લાવવા માગે છે.
और इसलिए वो मुर्गे को रखा था उसने।
એટલા માટે તે મરઘાને ત્યાં રાખવામાં આવ્યો હતો.
अभी भी जब भी पतरस चलता होगा मुर्गे की आवाज उसको याद दिला देती होगी।
ક્યારે પણ એ પત-, અ, પિત્તર જ્યારે ચાલતો ત્યારે મરઘાનો અવાજ એને યાદ દેવડાવતો હતો.
आपके गांव में भी प्रभु आपको लगातार याद कराता रहे ये बात
આપણા ગામમાં પણ પ્રભુ આપણને લગાતાર એ વાતને યાદ દેવડાવે છે.
कि वो एक बदलाव चाहता है,
એ બદલાણ માગે છે પ્રભુ, એ બદલાણ માગે છે પ્રભુ, એક ઉન્નતિ માગે છે.
वो एक बदलाव चाहता है, एक उन्नति चाहता है। अभी तक जो समय दिया उससे अधिक समय देना चाहता हूं।
જે સમય આપણને મળ્યો છે એના કરતા વધારે સમય પ્રભુ આપણને આપવા માગે છે.
अभी तक जो भक्ति की थी उससे अधिक भक्ति करना चाहता हूं।
જે આપણે અત્યાર સુધી ભક્તિ કરી એના કરતા વધારે ભક્તિ કરવાની જરૂર છે.
अब, अब तक जितनी बार आया तो उससे अधिक आना चाहता हूं।
જે અત્યાર સુધી આપણે આવ્યા એ કરતા અધિક વધારે સમય આવવા માંગુ છું.
मेरा साहस बढ़ा,
મારો, મારી હિંમત બઢાવ,
मेरा साहस बढ़ा।
મારી હિંમત વધાવ.
कितने जन चाहते कि प्रभु आज आपको स्पर्श करे?
કેટલા લોકો ચાહે છે કે પ્રભુ આપણને અડકે?
तुम्हारा हाथ ऊपर करो,
તમારા હાથોને ઉઠાવો,
परमेश्वर को कहे मैं यहां हूं प्रभु,
પ્રભુને કહો હું અહીંયા છું,
मने स्पर्श कर,
મને સ્પર્શ કર, અડક પ્રભુ,
मुझे देख ले, आज मैं इधर हूं प्रभु।
મને જો પ્રભુ, હું અહીંયા છું.
अगर जो बातें मैंने छोड़ दी उस बातों को वापस पकड़ूंगा तो नंगा पाया जाऊंगा।
જે વાતો આપણને કહેવામાં આવી એ વાતો ફરીવાર જો આપણા જીવનમાં થાય તો આપણે એક નાગાપણું આપણું દેખાઈ આવશે.
पतरस को बोला था मच्छी मत पकड़ना, वो वापस मच्छी पकड़ने गया तो नंगा पाया गया।
પિતરને કહ્યું કે તું માસી મારવા માટે જઈશ નહીં, પણ એ ફરીવાર એ માસી મારવા માટે જ્યારે ગયો તો એ નાગાપણું એનું દેખાયું.
प्रभु के लिए जो दोस्त छोड़ दिए, आदत छोड़ दी, मित्र छोड़ दिए, संबंध छोड़ दिए, वापस उनके पास मत जाना।
પ્રભુના માટે આપણે મિત્રો, દોસ્તી, જગતની જે કંઈ બાબતો છે એ છોડી દીધી તો પાછા આપણે તેમાં ન જઈએ.
वापस जाओगे तो नंगे पाए जाओगे।
પાછા જઈએ તો આપણું નાગાપણું જરૂર દેખાશે.
प्रभु नहीं चाहता आज कोई भी यहाँ नंगा पाए जाए।
પ્રભુ નહીં ચાહતો કોઈ પણ આ જગ્યા પર ઉઘાડું રહે.
प्रभु चाहता एक बदलाव के स्तर पर आए,
પ્રભુ ચાહે છે કે દરેક બદલાવના સ્તર પર આવી જાય.
और उस बदलाव के स्तर के लिए उसने उस मुर्गे की बांग को रखा है।
એ બદલાવના માટે પ્રભુએ મરઘાના અવાજને રાખ્યું છે.
आए अपना जीवन उसे सौंप दे।
હવે આપણા જીવનોને પ્રભુના હાથમાં સમર્પિત કરીએ.
मुझे साहस वापस चाहिए,
મને હિંમત પાછી જોઈએ, મને હિંમત પાછી જોઈએ.
मुझे साहस वापस चाहिए। मैं अंत तक खरी रीति से खड़ा रहूंगा,
આજ સુધી હું તારામાં સ્થિર રહીશ,
अंत तक खड़ा रहूंगा,
આજ સુધી હું સ્થિર ઊભો રહીશ,
कभी तेरा इनकार नहीं करूंगा।
ક્યારે પણ તારો ઇનકાર નહીં કરું.
मेरा साहस कभी जाता न रहे।
મારી હિંમત કદી પણ નહીં જાય.
कुछ भी सुनूं, कुछ भी देख लूं,
કંઈ પણ સાંભળું, કંઈ પણ જોઉં,
मेरा साहस बना रहेगा, मेरा साहस बना रहेगा।
મારી હિંમત બની રહે, મારી હિંમત બની રહે.
मैं दूसरे के साहस को बढ़ाने वाला बनूंगा।
હું બીજાના હિંમતને વધારવા વાળો બની જાઉં.
प्रभु मुझे उन स्थानों पर लेकर जा
પ્રભુ તે સ્થાન પર મને લઈ જા
जहां लोग अपने साहस खो बैठे हैं।
જ્યાં લોકો પોતાની હિંમતને ખોઈ બેઠા છે.
प्रभु ने पतरस और चेलों का साहस कैसे बढ़ाया?
પ્રભુએ પિતર અને તેના ચેલાઓના હિંમતને કેવી રીતે વધાવ્યું?
उससे कहा, तुम्हारी रोटी और मच्छी लाओ और मेरी मच्छी से मिला दो, खाओ और साहस पालो।
તેણે કહ્યું, તમારી રોટલી અને માછલી લાવો અને મારી રોટલી અને માછલી સાથે મેળાપ કરો અને ખાઓ.
जे, जो आपके पास है वो प्रभु के साथ मिला दो,
જે આપણી પાસે છે તે પ્રભુની સાથે મેળાપ કરો, હિંમત મળી જશે, હિંમત મળી જશે.
साहस मिल जाएगा, साहस मिल जाएगा। अपने हाथों को उठाए,
આપણા હાથોને ઉઠાવીએ,
किसी रीति से तेरा इनकार नहीं करेंगे।
હાથ ઉઠાવીને કહીએ, કોઈ પણ રીતે અમે તારો નકાર નહીં કરીશું.
कुछ भी हो जाए, अब हम स्थिर जल पर नहीं, बहते जल पर पाए जाएंगे।
કંઈ પણ થઈ જાય અમે સ્થિર પાણી પર નહીં પણ વહેતા પાણી પર રહીશું.
हमारा साहस बढ़ा प्रभु, हमारा साहस बढ़ा प्रभु।
અમારી હિંમત વધાવ પ્રભુ, અમારી હિંમત વધાવ પ્રભુ.
परिस्थिति कैसी भी आए, साहस बढ़ता जाएगा।
પરિસ્થિતિ કેવી પણ હોય પણ અમારી હિંમત વધે.
वो भजनकार लिखता है, वो समय काल हमें दिख नहीं रहा है,
ગીતકાર કહે છે, જે સમયકાળ અમને જો અમે જોઈ નથી રહ્યા,
और वो जब आए
એ જ્યારે સમય આવશે
हमारा साहस बढ़ा हुआ पाया जाए।
અમારી હિંમત વધારવામાં આવે.
प्रभु आज धन्यवाद देते हैं।
પ્રભુ અમે તમને ધન્યવાદ આપીએ છીએ.
इस कलीसिया के सारे लोगों के लिए हम दुआ करते हैं,
આ મંડળીના દરેક લોકોના માટે અમે પ્રાર્થના કરીએ છીએ.
और हम अपने आप के लिए भी आज दुआ करते हैं
અમે પોતાના માટે પણ અમે પ્રાર્થના કરીએ છીએ.
कि मुर्गे की बांग को स्मरण रखे।
મરઘાના અવાજને યાદ રાખીએ.
वो बताने के लिए था,
એ ફક્ત બતાવવા માટે હતું.
कुछ भी हो जाए,
કાંઈ પણ થઈ જાય,
मसीह विरोधी आ जाए,
ખ્રિસ્ત વિરોધી આવી જાય,
लोग विभाजन करना शुरू करे,
લોકો કદાચ પક્ષપાત કરવા માટે શરૂઆત કરી દે, લોકો કદાચ આપણને અલગ કરી દે, ઈસુના કારણે આપણે સતાવણી થાય, પરિવારમાંથી અલગ કરવામાં આવે,
लोग हमको अलग कर दे, उसके कारण हम सताए जाएंगे, परिवारों से अलग किए जाएंगे, लेकिन मुर्गे की बांग को याद रखना,
તો પણ આપણે મરઘાના અવાજને યાદ રાખીએ.
प्रभु हमारे साहस को बढ़ाता जाएगा।
પ્રભુ આપણા હિંમતને વધારતો જશે.
मैं हूं यहां।
પ્રભુ मैं हूं यहाँ, प्रभु मैं हूं यहाँ, प्रभु मैं हूं यहाँ, मैं हूं यहाँ, प्रभु मैं हूं यहाँ, प्रभु मैं हूं यहाँ, प्रभु मैं हूं यहाँ। आराधना करूं मैं पूरे दिल से, मैं तुझे ढूंढूंगा संपूर्ण जीवन से, तेरी सेवा करूंगा मेरी सारी चीजों से, मैं हूं यहाँ। एक बार हाथ कहिए, मैं हूं यहाँ પ્રભુ, હું અહીંયા છું, મારી હિંમતને વધાર પ્રભુ, मैं हूं यहाँ प्रभु, मैं हूं यहाँ। एक बार, मैं हूं यहाँ प्रभु, मैं हूं यहाँ प्रभु, मैं हूं यहाँ प्रभु, मैं हूं यहाँ। Thank you, Rabba Shikharaba.
બંને હાથો ઊંચા કરી, બંને હાથો ઊંચા કરી પ્રભુની સ્તુતિ કરો, પ્રભુને મહિમા આપો, પ્રભુને આદર કરો.
Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, Rabba Shikharaba.
પરમેશ્વરના વચનો માટે પ્રભુના આભાર માનો, પવિત્ર આત્માના માટે આભાર માનો.
ધન્યવાદ, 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 ધન્યવાદ.
પવિત્ર આત્મા આપણા વચમાં છે. આપણા હૃદયને નવા નવા અનુભવો, અનુભવો અને નવા દર્શન સાથે માર્મિક ભેદી બાબતો આપણે સાંભળી રહ્યા છે ત્યારે સ્તુતિ કરતા રહો, પ્રભુને મહિમા આપો, વેલકમ કરો પ્રભુને, કહો પ્રભુ મારામાં આવો અને પ્રભુજી મારા હૃદયમાં બદલાણ લાવો, બદલાણ લાવો, બદલાણ લાવો. પરિવર્તન, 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 ચેન્જિંગ, ચેન્જિંગ હૃદયમાં આવીએ. ઓ આત્મામાં, બોલીમાં, વાણીમાં, વર્તનમાં ચેન્જિંગ આવે. હાલેલુયા. રિપા પા પા પા. Amen, amen.